दोस्तों, एक कहावत है जो हम कई बार इस्तेमाल भी करते हैं कि जो लेफ्ट है वो ग्लोबलिस्ट है और वहीं राइट जो है वो लोकल इश्यूज पर लोकल टैक्टिक्स से, लोकल पैसों से लड़ता है। आप ये फ्रांस में भी होते हुए देख सकते हैं। फ्रांस में दोस्तों आपको मालूम है अभी रिसेंटली चुनाव हुआ था और इस चुनाव में अगर आप देखें तो लगभग तय था फर्स्ट राउंड के बाद फार राइट जो Marine Le Pen है वो जीतने वाली हैं। 577 सीट में 240 से 300 सीट प्रेडिक्ट किया जा रहा था, कहा जा रहा था ये सिंगल हैंडेडली जीतने वाली है। लेकिन फिर देखिए क्या हुआ, फ्रांस में चुनाव हुआ, सेकंड राउंड हुआ और उसके बाद Marine Le Pen बुरी तरीके से हार गई। फार राइट बहुत क्लोज आया पावर के, उसके बावजूद भी लेफ्ट जीत गया। दोस्तों यहां पर कुछ वही हुआ है जो भारत में Indi Alliance ने करने का प्रयास किया था, यानी Indi Alliance 2.0 जैसा कुछ देखने मिला है। लेफ्ट ने दोस्तों एक तिगड़म का इस्तेमाल किया है जिसके बाद वो मन चाहा रिजल्ट पाए हैं। पीएम मोदी तो बच गए, लेकिन Marine Le Pen इतनी लकी नहीं थी। क्या हुआ दोस्तों आप देख लीजिए, जो फाइनल रिजल्ट आया, जैसा मैंने बताया Marine Le Pen हार गई despite the fact first round में इनका परफॉर्मेंस जबरदस्त गया था। उसके बावजूद अगर आप देखें तो जो फाइनल सीट अगर आप देखें तो number of seat Marine Le Pen के national rally alliance RN party को केवल 142 मिला, वहीं far left new popular front को 188 मिला, Emmanuel Macron की जो सेंट्रिस्ट है ऑनसेम्बल उनको 161 मिला। दोस्तों यहां पे जरा देखिए, Marine Le Pen को सीट तो 142 मिला है, लेकिन वोट शेयर देखिए आप, वोट शेयर अगर आप देखें तो ये 37.1% है। Despite the fact number of seats में ये नंबर थ्री है, लेकिन वोट शेयर 37.1% है। नंबर वन को वोट शेयर 26.3% ही मिला है। ये बताता है नंबर थ्री को जो वोट्स मिले हैं वो सीट में कंसोलिडेट नहीं हुए हैं। तो दोस्तों ये बड़ा ही अजीब सा है, ये क्लियरली दिख रहा है कुछ अलग हुआ है। क्या हुआ है आइए आपको बताता हूं। दोस्तों फ्रांस में फर्स्ट राउंड के बाद ये जो लेफ्ट था ये चौंक जाता है, कहता है कि भाई अब तो फार राइट पावर में आ जाएगा, कुछ करना पड़ेगा। तो ये सब मिलके अगर आप देखें तो एक गेम शुरू करते हैं। 210 कैंडिडेट Emmanuel Macron कहते हैं कि आप अपनी सदस्यता रद्द कीजिए सेकेंड राउंड ऑफ चुनाव में, और वो चुनाव ही नहीं लड़ते। इसका नतीजा क्या होता है दोस्तों, Marine Le Pen की पार्टी जब जीतना उसका तय हो चुका था, मैक्रों क्या करते हैं, अपने far-left के साथ हाथ मिला लेते हैं और कहते हैं कि मैं अपने कैंडिडेट विड्रॉ करवा लूंगा। नतीजन ये होगा कि जो सेंट्रिस्ट वोटर है, far-left वोटर है, उनके वोट का कंसोलिडेशन हो जाएगा। वो किसी भी हाल में Marine Le Pen को वोट नहीं देगा। अगर सेंट्रिस्ट नहीं मिलेगा तो लेफ्ट को दे देगा, अगर लेफ्टिस्ट का वोटर है तो सेंट्रिस्ट को दे देगा, लेकिन Marine Le Pen को नहीं देगा। तो ये पूरा चुनाव जैसे भारत में हो रहा था कि कैसे भी करके पीएम मोदी को वापस नहीं आने देना है, वैसे ही फ्रांस में पूरा चुनाव हुआ कि क्या कर दे कि Marine Le Pen दोबारा पावर में ना आ पाए। तो पूरा चुनाव कुछ वैसे ही लड़ा गया और Emmanuel Macron सक्सेसफुल भी हुए। 210 कैंडिडेट को उन्होंने क्विट कराया। नतीजन ये हुआ कि जो वोटर था सेंटर का, far-left का, इनका कंसोलिडेशन हो गया और Marine Le Pen हार गई। दोस्तों लेफ्ट अगर आप देखें तो ग्लोबलिस्ट वो वैसे ही खेलता रहा है, ये ग्लोबल एक्सपेरिमेंट करते हैं हर जगह और उसी से सीखते हैं। कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं भारत में भी इन्होंने कुछ एक्सपेरिमेंट किया, उसको अलग-अलग जगह यूज कर रहे हैं, फ्रांस में भी कर रहे हैं। हालांकि जो भारत में पूरा का पूरा कास्ट का कार्ड आया था वही फ्रांस से आया था। क्रिस्टोफर जेफरलॉट अगर आप देखें तो वो फ्रेंच है। फ्रांस आपको मैं बता देता हूं, वो जो पूरा का पूरा ग्लोबल प्लेटफॉर्म पे जो लेफ्ट को धक्का दिया जाता है, पुश किया जाता है, वो नैरेटिव फ्रांस में ही बनता है। हालांकि फ्रांस के वोटर्स उसको निकाल के फेंक देते हैं, लेकिन हालांकि इस बार तो नंबर वन पार्टी बना दिया है। अब तक यही होता आया है कि globally France is the hub of leftist ideology. उसको अमेरिकन यूनिवर्सिटीज में भेजा जाता है, अलग-अलग जगह एक्सपोर्ट किया जाता है और ये इस प्रकार से आपको देखने मिलता है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखें तो जो लेफ्ट है भारत में कास्ट का कार्ड खेलते हैं तो यूरोप में रेस का कार्ड होता है। कॉमन थीम होता है इस्लाम। आप देख सकते हैं भारत में भी एक अलायंस बनाया जाता है लेफ्ट का इस्लाम के साथ, वही आपको यूरोप में भी होता हुआ दिखेगा। एक कॉमन थिंग है, आप देखेंगे सेलिब्रिटीज का इस्तेमाल होता है। फार्म प्रोटेस्ट में भी यही लेफ्टिस्ट लॉबी के द्वारा करवाया गया था। आपने देखा होगा किस प्रकार से बड़े-बड़े रिहाना जैसी सेलिब्रिटी आ गई थी जो कि किसानों के बारे में कुछ-कुछ कह रही थी, जिसको शायद मालूम भी नहीं है क्या खेती भारत में होती होगी, वो कह रही थी। तो दोस्तों यही फ्रांस में भी देखने मिला। फ्रांस में सबसे बड़े सेलिब्रिटी उनके फुटबॉल स्टार्स हैं। तो फुटबॉल स्टार्स अभी यूरो इलेक्शन, यूरो कप भी चल रहा है तो उसमें पूरी नजर भी उन पे बनी रहती है। तो उस बीच में फ्रांस प्लेयर्स जाके लोगों को हिदायत दे रहे थे। ये देख लीजिए, फ्रांस स्टार्स, यूल्स कोंड, ऑरेलियन और भी बाकी लोग हैं, ये सब क्या कह रहे थे कि हमें इमेंस रिलीफ मिला, एग्जिट पोल्स में दिखा रहा है फार राइट हारने वाला है। तो फर्स्ट राउंड के चुनाव के बाद ये आप जिनको देख रहे हैं ये एम्बाप्पे हैं, फ्रांस के फुटबॉल स्टार हैं, कैप्टन भी हैं। तो ये एम्बाप्पे ने लोगों को एडवाइस किया था कि हम अपने देश को इन फार राइट वालों के हवाले नहीं छोड़ सकते। सबको हिदायत दिया कि आप राइट के लिए सही जगह को अपने चुनाव में, इन चुनाव में मत दें। इन शॉर्ट कहा फार राइट को जीतने ना दें। तो इस प्रकार से ये सारे स्टार्स भी एकजुट हो गए।
दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं लीपेन ने जवाब भी दिया, कहा कि ये टेंडेंसी है फ्रांस में एक्टर्स की, फुटबॉलर्स की, सिंगर्स की, कि वो सामने आते हैं, फ्रेंच लोगों को बताते हैं कि कैसे वोट करना चाहिए, भूल जाते हैं कि वो खुद मिलियनेयर हैं, बिलियनेयर हैं। उन्होंने कहा कि ये फ्रेंच एथलीट थोड़ा नासमझी ना करें और एट द सेम टाइम कहा कि फ्रेंच पीपल फेडअप हो चुके हैं इस प्रकार के लेक्चर से और लोगों को अब एडवाइस की आवश्यकता नहीं है कैसे वोट करें। पर दोस्तों ये बात तो भारत में भी है ना, भारत में भी फुटबॉलर्स, एक्टर्स, सिंगर्स आए दिन अलग-अलग बात करते रहते हैं, है ना। आपको याद है एक बहुत बड़े, बहुत बड़े स्क्रिप्ट राइटर, सिंग, लिरिसिस्ट के बेटे हैं, है ना, वो क्या कह रहे थे कि सब लोग खड़े हैं तो कुछ तो सही होगा ही। मतलब खुद इनका सोचने समझने की शक्ति इतनी ही कमजोर है, लेकिन लोगों को ये दुनिया भर का ज्ञान देते हुए दिखते हैं। वैसे ही और एक है बहुत बड़े, अगर आप देखें तो ओटीटी के स्टार बन चुके हैं, उनकी नई सीरीज भी अभी आई है, हालांकि खुद ज्यादा उसमें दिख नहीं रहे हैं, तो वो भी इसी प्रकार से अलग-अलग ज्ञान भारत में दे रहे थे। तो ये चीज भारत में भी है, क्योंकि सेम लेफ्टिस्ट लॉबी है जो एक्टर्स, फुटबॉलर, सिंगर्स को पुश करती है कि तुम लोगों को जाके ज्ञान दो, क्योंकि अक्सर आम आदमी को समझ नहीं है। लेफ्ट का यही मानना है कि जो मासेस है उसको ज्यादा अक्ल नहीं है, उसको इन लोगों के द्वारा इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, इसलिए एक्टर, फुटबॉलर, सिंगर उनको इन्फ्लुएंस करते हैं। खैर दोस्तों, लेफ्ट में जो भी हो, लेफ्ट चुनाव जीते या हारे, फ्रांस में जो भी हो, होना तो वही है। फर्स्ट राउंड के बाद जब लेफ्ट चुनाव हार रहा था तब भी फ्रांस में राइट्स हो रहे थे, दंगे हो रहे थे, और अब जब लेफ्ट जीत रहा है तो खुशी के दंगे हो रहे हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मोल्टोव कॉकटेल लोग फेंक रहे हैं और इस प्रकार से लोगों ने पुलिस के ऊपर फेंका है, है ना, तो पुलिस को टारगेट किया जा रहा है। लोगों का कहना है कि सेम लेफ्ट वाले ही हैं जिनके साथ जिहादिस्ट जुड़ गए हैं, जो कि मिलके इस प्रकार से लार्ज फायर्स आप देख सकते हैं स्ट्रीट्स ऑफ पेरिस में आप देख पा रहे हैं। तो ये तो <coughs> निश्चित है, चाहे लेफ्ट जीते चाहे लेफ्ट हारे, ये तो तस्वीरें ऐसी ही आनी है। खैर, आप इस प्रकार से तिगड़म लगा के अभी तो Marine Le Pen को रोक लेंगे, फ्यूचर में कितने दिन आप रोक पाएंगे? 37% वोट शेयर बहुत कुछ बताता है। फ्यूचर में क्या होगा सबको मालूम है। तो खतरे की घंटी तो फ्रांस के सेंट्रिस्ट और लेफ्टिस्ट पार्टीज के लिए भी बज चुकी है, उनको भी कुछ जरूर सोचना चाहिए। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो एनालिसिस पसंद आई होगी। लाइक जरूर करें, Twitter पे, Instagram पे फॉलो करें, किंजल अंडरस्कोर जीएस हमारा हैंडल है। इसके सिवा मेक श्योर आप इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, bharat samvad सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं और एक वीडियो आ रहा होगा, इसको अवश्य देखिएगा।